Very good morning children. Today <clears throat> बच्चों आज हम चैप्टर फाइव का रिवीजन करने वाले हैं। The name of the chapter is deficiency and communicable disease. Children let us start. बच्चों आज हम चैप्टर फाइव को जा फाइव को रिवाइज करेंगे, deficiency diseases and communicable diseases. इस चैप्टर में मैंने बच्चों आपको प्रोटीन से के बारे में, sorry not not proteins, nutrients के बारे में बताया था कि व्हाट आर न्यूट्रिएंट्स, यानी जो हम भोजन करते हैं उसके अंदर बहुत सारे ऐसे मटेरियल्स होते हैं, इंपॉर्टेंट मटेरियल्स या सब्सटेंस होते हैं जिसे हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं और इसे हम इंग्लिश में बच्चों कहते हैं पोषक तत्व। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो न्यूट्रिएंट्स का डेफिनेशन लिखा हुआ है, materials needed by our body for the healthy growth, यानी फूड के अंदर ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो हमारे बॉडी को एक हेल्दी ग्रोथ करने में मदद करते हैं। तो इस हमारे भोजन में कुल फाइव टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, that is carbohydrate, protein, fats, vitamins and minerals. तो बच्चों ये था फाइव टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स जो कि हमारे भोजन में पाए जाते हैं। Next, deficiency disease. Deficiency disease क्या होता है? डेफिशिएंसी यानी कि किसी चीज़ की लैक लैक होना, यानी कमी होना। Disease caused by the deficiency of nutrients, यानी अगर हम अपने भोजन में ये फाइव टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स नहीं लेते हैं तो कहीं ना कहीं पोषक तत्वों के कारण बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ जो हमें होती हैं, इस प्रकार की बीमारियों को हम कहते हैं deficiency disease, the lack of due to lack of nutrients, यानी कि पोषक तत्वों की कमी के कारण होने वाली बीमारियों को डेफिशिएंसी डिसीज़ के नाम से जाना जाता है। Next, communicable disease, diseases that may spread passed on others, यानी बीमारियाँ जो होती है वो टू टाइप्स की होती हैं। बच्चों ये लेसन पढ़ाते वक्त मैंने आपको बताया था कि जो बीमारियाँ होती हैं वो टू टाइप्स के होते हैं disease, that is communicable and non communicable disease. तो कम्युनिकेबल डिसीज़ जो ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को हो सकती है, यानी एक से दूसरे में फैलती है। The disease that spreads from one person to another is called communicable disease. Next, germs, tiny living organism that spread infection और डिसीज, यानी ऐसे सूक्ष्म जीव जो कि इन्फेक्शन फैलाते हैं या बीमारियां फैलाते हैं, ऐसे जीवों को जर्म्स कहा जाता है, कीटाणु कहा जाता है। Immunity, what is immunity? Ability to resist infection, यानी हमारे शरीर में जो इम्यूनिटी, इम्यूनिट, अरे इम्यूनो सिस्टम है, यानी कि हमारे शरीर में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है जिसे हम इम्यूनिटी के नाम से जानते हैं।
तो it is a kind of ability to resist the infection, यानी बीमारियों से लड़ने की जो ताकत क्षमता होती है उसी को हम इम्यूनिटी कहते हैं। Next, vaccination. What is vaccination? Vaccination is a kind of injection, यानी injecting a vaccine to protect against a diseases. यानी कि आपने देखा होगा बच्चों, जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनको बहुत सारी वैक्सीन लगती है। तो ये टीके, इसको हिंदी में कहते हैं टीका। तो ये वैक्सीन क्या करते हैं, ये शरीर में जाकर बीमारियों से, उन बीमारियों को शरीर में होने से रोकते हैं। तो it is a kind of injection, injecting vaccine to protect against diseases is called vaccination. इस प्रोसेस को वैक्सीनेशन कहा जाता है। Next, some more important points. Point number one, the materials needed by food, sorry, material needed by the body for a healthy growth are called nutrients. यानी कि भोजन से लिए गए ऐसे मटेरियल जो कि हमारे हेल्दी ग्रोथ के लिए मदद करते हैं, that is called nutrients. Food contains important nutrients. जैसा कि बच्चों मैंने अबाउ, मैं अबाउ टॉपिक में बताया आपको कि न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो फाइव टाइप्स होते हैं, protein, carbohydrate, fats, minerals, vitamins, water and roughage. तो ये सारे जो है वो सारे कंपोनेंट्स हैं, भोजन के कंपोनेंट्स हैं। लेकिन अगर आपसे कोई पूछता है कि न्यूट्रिएंट्स कितने होते हैं तो you have to say only five, protein, carbohydrate, vitamins and minerals and fat also. तो बच्चों इस ये सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं इसे आप प्रीवियस क्लासेस में पढ़ते आ रहे हो ऑलरेडी, बट इसके जो ये पर्टिकुलर जो नेम अभी आप, आपने जाना ऐसा नहीं था। प्रोटीन को हम बॉडी बिल्डिंग फूड के नाम से जानते हैं, कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी गिविंग फूड के नाम से जानते हैं, और फैट भी हमारे शरीर को एनर्जी ही प्रोवाइड कराता है। और मिनरल्स और विटामिन्स के बारे में तो आप जानते हो, ये जो है एक प्रकार के प्रोटेक्टिव फूड है। अब रह गई बात वाटर और roughage, this it is not a kind of nutrients. <clears throat> ये जो बच्चों वाटर और रफेज है वो एक किसी प्रकार का पोषक तत्व नहीं है, but it is very necessary and it is very important in our food. यानी इसका हमारे भोजन में होना बहुत ही आवश्यक होता है, because water और रफेज जो है हमारे भोजन को डाइजेस्ट करने में, हमारे बॉडी से वेस्ट को बाहर निकालने में मदद करते हैं। Then next point number three, the diet containing all the essential nutrients in a right proportion is called balanced diet. यानी भोजन की जो मात्रा हम लेते हैं उसके अंदर हमारे सारे न्यूट्रिएंट्स मौजूद होने चाहिए, तो इस प्रकार के डाइट को हम बैलेंस्ड डाइट कहते हैं। और बैलेंस्ड डाइट को हम इस प्रकार से भी डिफाइन कर सकते हैं, a diet that contains proper right amount of nutrients. तो बच्चों अब हम जान लेते हैं डेफिशिएंसीज के बारे में। जैसे कि डेफिशिएंसी डिजीजेज जो होते हैं they are caused due to lack of nutrients, यानी कि ये जो है वो न्यूट्रिएंट्स की कमी के कारण होते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं डेफिशिएंसी मिनरल्स के बारे में। विटामिन ए से क्या हो सकता है, नाइट ब्लाइंडनेस।
Vitamin A causes night blindness, vitamin B causes beriberi, vitamin C causes scurvy and vitamin D causes rickets. तो बच्चों हम इसको बारी बारी से आपको बता देते हैं कि इसके लक्षण क्या होते हैं। अगर विटामिन ए की कमी है हमारे शरीर में तो हमारी जो आई साइट है, देखने की जो क्षमता है वो कहीं ना कहीं डिफेक्ट होती है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी आई साइट अच्छी रहे, प्रॉपर रहे, तो हमें अपने भोजन में विटामिन ए की मात्रा लेनी चाहिए।
दिखा भी तो
Then next vitamin D. Vitamin B जो होती है इससे बेरी बेरी नामक रोग होता है, जिसमें हमारे जो मसल्स हैं वो प्रॉपरली काम नहीं करते हैं। Then next vitamin C. Vitamin C जो है स्कर्वी, इससे स्कर्वी नामक रोग होता है जिससे हमारे दांत और मसूड़ों से खून आना स्टार्ट हो जाता है। तो इसके लिए हम विटामिन सी युक्त फल सब्जियाँ खाते हैं। Next vitamin D. Vitamin D जो है हमारे दांतों और हड्डियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर हमारे शरीर में विटामिन डी की कमी हो जाती है तो it will cause rickets, जो कि हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं।
देखिए एरर आ रहा
हमारे जो लेग्स है वो बच्चों के जो लेग्स है वो बेंड हो जाते हैं, आपने देखा होगा। Next we talk about some minerals, deficiency of minerals.
on है।
अगर हमारे भोजन में मिनरल्स की कमी हो जाती है तो क्या हो सकता है, कौन सी बीमारी हो सकती है?
उसी का
तो आयरन डेफिशिएंसी, यानी डेफिशिएंसी ऑफ आयरन, यानी अगर हमारे शरीर में आयरन की कमी है देन इट कॉसेस अनीमिया, जिसे हम हिंदी में कहते हैं बच्चों खून की कमी हो जाना, और ये अक्सर औरतों में ज़्यादा देखी जाती है।
अरे तो हम किए हैं ना नीचे हो रहा था कनेक्ट ऊपर आने पे कनेक्शन लॉस्ट कर दिया। सेटिंग में जाकर मेरा फ़ोन थोड़ी है मतलब लॉक हमको नहीं पता है। हमको नहीं पता
Okay, then next iodine. Iodine जो है, आयोडीन की कमी से ग्वाइटर नामक रोग होता है, जिसमें आपने देखा होगा कि गर्दन की जो गर्दन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फूल जाता है, यानी इसके अंदर जो <clears throat> गर्दन में स्वेलिंग आ जाती है।
हो सकता है कि दूसरा हम है ही नहीं। अगर ऊपर वाले भी करेंगे तो उसकी ज़रूरत पड़ेगी सेटिंग की।
The disease which can be passed from one person to another is called communicable disease. What are communicable disease और इन्फेक्टियस डिसीज, ये दोनों ही सेम चीज़ है बच्चों, इसमें आप कंफ्यूज नहीं होगे, क्योंकि कम्युनिकेबल का मतलब भी होता है एक, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलना, और इन्फेक्शन इन्फेक्टियस डिसीज़ का मतलब भी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में बीमारियों का फैलना, that is called infectious disease और communicable disease. The communicable disease are caused by, और communicable डिसीज़ होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया है, वायरस है, प्रोटोजोआ है, यानी कि ये सब जो बीमारियां हैं communicable डिसीजेज जो है ये माइक्रोब्स से फैलती हैं। और ये माइक्रोब्स क्या होते हैं, बहुत ही सूक्ष्म लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि only we can see under only microscope, यानी कि सिर्फ हम इसे माइक्रोस्कोप के नीचे ही देख सकते हैं। और ये जो होते हैं कहीं ना कहीं बीमारियों को एक से दूसरे व्यक्ति में फैलाने का काम करते हैं। Then next, the communicable disease spread through direct contact, air, infected food, water, insect bite and through carriers. यानी कि जो बीमारियां होती हैं, communicable डिसीजेज होती हैं, वो फैलने के बहुत सारे माध्यम होते हैं।
सीधा सर फ़ोन करेंगे हम
जैसे कि अगर हम किसी ग्रसित रोग से ग्रसित व्यक्ति के कांटेक्ट में आते हैं तो भी इससे हमें बीमारियाँ हो सकती है। या फिर ये बीमारियाँ इसके जो जर्म्स होते हैं या वायरस होते हैं वो हवा में रहते हैं और इससे भी हमारे शरीर को इन्फेक्ट कर सकते हैं।
उतना जितना ऊपर से उतना नीचे जाओ तो इतना गहरा।
और इसके कुछ कैरियर्स भी होते हैं लाइक बैक्टीरिया, वायरस, फ्लाइस के द्वारा, मॉस्किटो के द्वारा ये बीमारियाँ एक से दूसरे व्यक्ति में फैलती हैं। Preventing spread of germs for, from a sick person to a healthy person. The communicable disease can be prevented by preventing the breeding of germs. अगर हम इस बीमारियों को रोकना चाहते हैं तो इससे सबसे पहले हमें जर्म्स की जो ब्रीडिंग है उस पर रोक लगानी होगी, क्योंकि जो जर्म्स क्या करते हैं एक से दूसरे पर्सन में कैरियर का काम करते हैं, ये डिसीज़ कैरी करते हैं और एक से दूसरे व्यक्ति को ग्रसित कर देते हैं। सो चिल्ड्रन, नेक्स्ट यहाँ पे कुछ बुक एक्सरसाइज है जिसे मैंने सॉल्व किया हुआ है। अगर आप लो, आप लोगों ने बुक में नहीं फिल करा है तो यहाँ से भी आप फिल कर सकते हो। <coughs> Okay, listen it. Lack of iron causes goitre. तो क्या हो सकता है बच्चों? सॉरी, अरे ये क्या,
नॉनसेंस को नहीं करेगा।
Amla is good source of vitamin C. Answer is correct. Lack of vitamin A in our body causes beriberi. Wrong होगा बच्चों, क्योंकि विटामिन ए से होता है night blindness. Okay, the diseases rickets is cause due to the deficiency of D. तो ये करेक्ट है बच्चों। Night blindness is cause due to the deficiency of B. No, क्योंकि नाइट ब्लाइंडनेस जो होता है वो विटामिन ए की कमी से होता है। Sunlight is a natural source of vitamin D, correct. Then next बच्चों यहाँ पे कुछ डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन दिए गए हैं और इसके डिसीज, जैसा कि आपने अबव वीडियो देखा। क्या हो जा रहा है बच्चों, यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज दिए हुए हैं जो कि आप खुद से भी कर सकते हो। ये क्या हो गया। The next fill in the blanks. Deficiency of dash causes night blindness, तो इसमें आप फिल कर लोगे vitamin A. The food rich in dash helps the body to grow, यानी न्यूट्रिएंट्स में ऐसा कौन सा पोषक तत्व है जो हमें अपने बॉडी को ग्रो करने में और रिपेयर करने में मदद करता है? तो obviously protein. Protein is a kind of body building food. The next, deficiency of iron causes anaemia. Spongy and swollen gums which bleed easily are sign of deficiency of C, यानी कि स्कर्वी के कारण आपके दांतों में सूजन आ जाती है, गम्स में, और ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाती है। Then next, The resist, uh, resistance against certain diseases can be developed by taking vaccination. यानी कि बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिनको हम, अ, अपने शरीर में पहुँचने से रोक सकते हैं बिकॉज ऑफ वैक्सीनेशन। इसीलिए छोटे बच्चों के श-, छोटे बच्चों में ये वैक्सीनेशन दिए जाते हैं। छोटे मतलब बच्चे जब छोटे होते हैं तभी से इनको ये वैक्सीनेशन दिए जाते हैं ताकि ये आगे चलकर गंभीर बीमारियों से ग्रसित ना हो। तो बच्चों यहाँ पे कुछ मैच द फॉलोइंग है जिसे आप खुद से कर लोगे, do it on your own. वैसे मैंने यहाँ पे करके रखा हुआ है। The next we move on some multiple choice question. Question number 1, amla is rich source of. Amla जो है वो किस, अ, <clears throat> सोर्स में बहुत ज़्यादा रिच है? Vitamin A, vitamin C, vitamin B and vitamin D. तो ऑब्वियसली आंसर होगा विटामिन सी, क्योंकि आंवला जो होता है वो खट्टा होता है। यानी जितने भी खट्टे फल होते हैं बच्चों और पीले कलर के जो फल होते हैं उनके अंदर विटामिन सी पाया जाता है। Question number 2, to prevent anaemia the diet should be rich in. यानी एनीमिया से बचने के लिए हमारे, अ, डाइट में कौन सा न्यूट्रिएंट्स होना चाहिए, अ, कौन सा मिनरल होना चाहिए? That is iron. अगर हमारे शरीर में आयरन की कमी है देन हमारे हम, अ, <coughs> सॉरी एनीमिया नामक बीमारी से ग्रसित हो सकते हैं। Then next, goitre is because of deficiency of iodine. यानी आयोडीन की कमी से ग्वाइटर हो सकता है और इससे बचने के लिए हमें सी फूड्स वगैरह खाने चाहिए। अपने खाने में हमें आयोडाइज सॉल्ट लेना चाहिए। The next question number 4, typhoid spread through. Typhoid जो है वो किसके द्वारा स्प्रेड होता है? तो इट स्प्रेड्स थ्रू फ्लाइज, यानी कि जब फ्लाइज जो है गंदी चीज़ों पर बैठती हैं तो इस, इससे हमारे शरीर में टाइफाइड हो सकता है। Then next question number 5, eating food expose to fly spread. यानी कि अगर खुले में रखा हुआ जो भोजन है अगर उस पर मक्खियाँ बैठ रही हैं तो इससे हमें कौन सी बीमारी हो सकती है? Tuberculosis no, measles no, tetanus no, diarrhoea. यानी कि इससे जो बीमारियाँ होती हैं उसे कहते हैं हम डायरिया। मलेरिया स्प्रेड्स थ्रू, यानी जो मलेरिया है वो किससे स्प्रेड होता है? तो ऑब्वियसली मॉस्किटो से। एनाफिलियस नामक फीमेल मॉस्किटो के काटने से ये बीमारी होती है, जिसे आप बड़े क्लासेस में जाओगे तो इसे आपको पढ़ने को मिलेगा। Then children, I have attach some important question from this chapter. आप यहाँ देख सकते हो। Question number 1, give 3 example of nutrients. आपको 3 एग्जाम्पल्स देने हैं न्यूट्रिएंट्स के। So children, so children I think आप ये एबल हो गए ये सारे क्वेश्चंस के आंसर देने के लिए। तो आप चाहते हो तो इसको आप एक कॉपी पे नोट कर लीजिएगा, और अगर आप इसे चेक करवाना चाहते हो तो आप इसको, अ, नोट करके और ग्रुप में भी सेंड कर सकते हैं। What is balance diet? Question number 2, balance diet क्या होता है? A diet that contains proper amount of और राइट अमाउंट ऑफ All the type of nutrients. The next question number three, name the food rich in proteins. ऐसे भोजन का नाम बताइए जो कि प्रोटीन में रिच हो, इसके अंदर प्रोटीन की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती हो। Then what causes beri beri, what are communicable disease, name the name two communicable disease. आपको दो communicable डिसीज़ के एग्जाम्पल्स देने हैं। And at last question number seven आप देख सकते हो बच्चों, ये क्वेश्चन दो बार आया है इस वीडियो में और आप इसे आराम से इसे फिल कर सकते हो, बहुत ही इजी है। So children, I am going to close this video. <clears throat> Thank you for watching.